जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सै सुना अभी अभी उत्तरप्रदेश मोसम विभागने अगले 48 घंटे के दोरान यूपी के कई जिलों में भारिश यतन्त भारी मुशलाधार भारिश भैंकर आधी तूफान और बिजली गिर्ने को लेकर हाई एलेट जारी कर दिया है वही कई जिलों में बाढ़ आने की समभावना है तो अगर आप तरप्रदेश के कुछी भी जिले से रहते हैं तो इस खबर को एकदम आखिक तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक अभी करने और दीचे कमेंट करके अपने जिले का नाम जरूर लिखें सीधे बात करते हैं यूपी के मौसम समाचार की तो मौसम विभाग के ताजा अनुमान के मुताबिक ब्रच्छेतर के कुछ जीलों को छोड़ कर तुबे प्रदेश में हलकी सी मद्यम बारिश होती रहेगी हलाकि सुवे में एकाज जगों पर भारी बारिश की आशंका भी जाहिर की गई है तो वहीं बारिश का दोर ज्यादतर गुरुवार को देखने को मिलेगा वैसे तो सुकुरवार से लेकर रविवार तक बारिश का सिलसिला जारी रहेगा लेकिन इसकी रफतार धीमी हो जाएगी साधी बतादे की मोशन विभाग के नीदेशक जेपी गुपता ने न्यूज 18 से बादचीत में बताया की आज 15 सितंबर को बच छेतर और तराय के कुझ जिलों को छोड़कर बाकी पुरे परदेश में हलकी बारिश का सिलसिला रुक रुक कर जारी रहेगा एक दो जगों पर तो भारी बारिश की शंभावना है लेकिन जौदे दर इलाकों में हलकी ही बारिश होती रहेगी बतादे की इन दिनों तेज ठंडी हवाएं भी चल रहेगी ये कब तक थमेगी इसे लेकर जेपी गुपता ने बताया की 36 गड़ में कम दबाव का छेतर ब बारिश हो सकती है 17 सितंबर को पुंदेल खंड ब्रज छेतर और मद्य यूपी के कुछ जिलों में बारिश का अनुमान लगाया गया है तराई और पुर्वांचल के जिलों में बारिश की संभावना नहीं है इसके अलावा 18 सितंबर को पश्चिमी यूपी और नेपाल की स सिमा से लगे जिलों और ब्रज छेतर के कुछ जिलों में बारिश संभावित है साथी 19 सितंबर तक के लिए भारी बारिश का मौसम भी भागने अभी तक कोई एलेट जारी नहीं किया है बतादे कि बंगाल की खाड़ी में एक चक्रवादी तूफान बन रहा है 17 सितंबर त उसे लाइक करके जादर जादर लोगों में शेयर कर दें सबको इन खबरों के बारे में पता लगना चाहिए धन्यवाद